Hey guys, welcome back to the channel once again. Hopefully आप सब लोग एकदम अच्छे से होंगे, खुश होंगे, सेहतमंद होंगे। So today day is Monday and the time is morning six A M और मैं उठ गई थी क्वार्टर टू सिक्स पर और आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ अपनी सुबह के किचन के कुछ काम। तो सबसे पहले शेयर कर रही हूँ इडली सूजी की, जिसमें कि हम तड़का लगाएंगे लेकिन बिना ऑयल के लगाएंगे। एक कप सूजी ले ली है, इसको बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसमें अब मैं ऐड कर दूँगी हाफ़ कप दही। आ, थोड़ा बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। पहले हम इसको बिना पानी के मिक्स कर लेंगे, उसके बाद ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी डालेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लेंगे। लास्ट में मैं आपको इसकी प्रॉपर कंसिस्टेंसी दिखा दूँगी। अब इसको हम 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। सूजी फूल के सेट हो जाएगी। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ यतका के लिए पानी बड़ी इलायची का। तो आज बस मैं ही अपनी जॉब पर जा रही हूँ, विवेक वर्क फ्रॉम होम करेंगे क्योंकि यतका को थोड़ी सी खांसी है और आज स्नो भी पड़ रही है सुबह, तो भव को भी नहीं भेज रहे हैं। तो यतका को खांसी है इसलिए मैं उसके लिए बड़ी इलायची का पानी बना रही हूँ। तो ये है बड़ी इलायची। तो मैंने एक बड़ी इलायची के दानों को निकाल लिया है और उसको डाल दिया है तीन से चार ग्लास पानी के अंदर। और इसमें जब एक अच्छा सा बॉयल आ जाएगा उसके बाद मैं एक बॉटल में इसको छान दूँगी और पूरे दिन यतका को यही पीने के लिए दूंगी। तो देखिए यहाँ पे इसमें बॉयल आ गया है। जब तक वो पानी पीने लायक होगा जब तक मैं इडली की बाकी तैयारी कर लूँगी। तो इसको रेस्ट किए हुए आराम से पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं। अब इसकी कंसिस्टेंसी को बिल्कुल इडली की कंसिस्टेंसी जैसा कर लेना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर। और अब मैं इसमें डाल दूँगी कुछ मसाले, जैसे मैंने यहाँ पे ले ली है राई और करीबन आधी चम्मच के आसपास राई है, उसको मैं एज it is डाल दूँगी। बिल्कुल भी हम ऑयल का यूज़ नहीं करेंगे। साथ में मैंने थोड़ा सा गरम मसाला डाला है, स्वाद के अनुसार डालूंगी नमक और थोड़ी सी मैंने लाल मिर्च डाली है और थोड़ा सा मैं हींग का पानी डालूंगी। बाकी आप चाहें तो अपने हिसाब से और भी मसाले डाल सकते हैं। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि इडली बनाते वक्त जो आप तड़का लगाएं उसमें ऑयल की ही ज़रूरत पड़ती है। अगर आप ऑयल फ्री तड़के वाली इडली बनाना चाहते हैं तो इस तरीके से बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने नमक और बाकी सारे मसाले डाल दिए हैं। Now give this batter a good mix. And ये जो पानी है ये भी अब इतना नॉर्मल हो गया है कि यतका इसको पूरे दिन पी सकती है। तो मैं इसको छान के इस पिंक कलर की बॉटल में डाल दूंगी। और ये जो बॉटल है इसमें पानी आप जैसा सुबह डालो रात तक वैसा ही रहता है। तो यतका इस पानी को जब जब प्यास लगेगी पिएगी तो उसको खांसी में थोड़ा थोड़ा आराम मिलता रहेगा। एंड ये भी कोल्ड एंड कॉफ की एक तरीके की होम रेमेडी है और ये यतका को बहुत सूट करती है।
Now I am adding half teaspoon baking soda. आप चाहें तो इनो भी डाल सकते हैं। इनो की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा डालनी पड़ती है। अब ये बेकिंग सोडा अच्छे से इस बैटर में डिज़ोल्व हो जाए, इसके ऊपर मैं डाल दूँगी थोड़ा सा पानी और इसको एक ही डायरेक्शन में हमको घुमाना होता है। एंड बैटर की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट हो गई है, जैसी हाँ प्रॉपर इडली बनाने के लिए चाहिए होती है। एंड मैंने पहले से ही इडली के जो मोल्ड होते हैं उनको ग्रीस कर लिया था ऑयल से, थोड़ा थोड़ा ऑयल डाला था एक एक ड्रॉप, और उनमें डाल दूँगी ये इडली बैटर। और स्टीमर भी मैंने अपना पहले से तैयार कर लिया है और इस इडली को हम करीबन स्टीम करेंगे दस मिनट के लिए। तो स्टीमर तैयार करने के लिए स्टीमर में मैंने एक गिलास पानी डाला था और उस पानी को फुल फ्लेम पर मैंने बॉयल ले लिया था और उसके बाद फ्लेम को कर दिया मीडियम और इडली मोल्ड रख दिए हैं और कवर कर दिया और 10 मिनट में बनके हमारी इडली तैयार हो जाएँगी। और अब मैं सभी के लंच के लिए हॉट केस में पराठे बनाकर रख के जाऊँगी। तो मैं ना पराठे यूजुअली ट्रायंगल बनाती हूँ, तो ट्रायंगल पराठे बनाने के लिए मैंने एक लोई ले ली थी और उसको मैं थोड़ा सा ही स्प्रेड करूँगी। उसके बाद उस पर इस तरीके से ऑयल लगा लगाऊँगी, फोल्ड करूँगी, फिर ऑयल लगाऊँगी। अगेन एक बार मैं इसको फोल्ड कर दूँगी और यहाँ पे देखिए ये ट्रायंगल शेप आ गई है। और अब हम इसको रोल आउट कर लेंगे और हमारे ट्रायंगल पराठे बनके तैयार हो जाएँगे। तो ये जो ट्रायंगल पराठे हैं, जो सिंपल गोल पराठे होते हैं, उनसे ज़्यादा इसमें लेयर आती है, प्लस ये लंबे टाइम के लिए सॉफ्ट रहते हैं। तो मैं अपने लंच बॉक्स में भी पराठा सब्जी ले जाऊंगी और इन सब के लिए भी मैं पराठे बना के कैजरोल में रख दूंगी और सब्जी को मैं पैन में ही बना के रख जाऊंगी। एंड आज मैंने लंच में बनाई है मटर की सब्जी, इसी को मैं अपने लंच बॉक्स में ले जाऊंगी। तो सिंपली बस टमाटर की ग्रेवी को अच्छे से पका लिया था, उसके बाद उसमें डाल दी फ्रोज़न मटर, थोड़ा सा पानी डाल दिया, नमक डाल दिया और एक बार और अच्छे से इसको पका लिया। और यहाँ पे हमारी जो हरी मटर है उसकी सब्जी बनके हो गई है तैयार। हो सकता है आपको ये अभी थोड़ी सी लिक्विड ही लग रही हो, लेकिन जैसे जैसे ये ठंडी होगी ये अपनी अच्छी कंसिस्टेंसी में आ जाएगी। एंड विंटर्स में सिंपल मटर की सब्जी खाने में बड़ी ही टेस्टी लगती है, आप चाहें तो एक बार ही ट्राई कर सकते हैं। एंड ऊपर से डाल दिया है फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया। एंड यहाँ पर सब्जी भी बनके हो गई है तैयार। एंड ऑलरेडी मैंने रात में थोड़ी सी और प्रिपरेशन कर दी थी, जैसे छोले बना दिए थे, लौकी की सब्जी बना दी थी। एंड अब बस मैं और विवेक यहाँ पर पी ले रहे हैं अपनी चाय। तो आज मंडे है तो मैंने आज विवेक के फास्ट के लिए बनाए मखाने, तो मैंने थोड़े एक्स्ट्रा बना दिए हैं। मैं मंडे को एक्स्ट्रा मखाने बना देती हूँ तो थोड़े से मैं भी ले लेती हूँ, थोड़े थोड़े बच्चे भी ले लेते हैं। तो मैं अभी तो चाय के साथ मखाने ले रही हूँ, उसके बाद मैं इडली का ब्रेकफास्ट करके ही स्कूल निकलूँगी।
एंड जैसा मैंने आपको बताया था कि आज थोड़ी स्नो हो रही है, वेदर भी बहुत ठंडा है, तो ये है आज के वेदर का हाल। तो चलिए इस वीडियो को मैं यहीं पर करती हूँ एंड। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें to become a part of my family. मिलूंगी नेक्स्ट व्लॉग में, जब तक के लिए take care, bye and thank you.